Hello friends, myself Priya Saini और मैं आप सभी का अपने चैनल Journey of Aim में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। गाइज, आज मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर एक वीडियो लेकर आई हूँ। ये जो वीडियो है ये आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल है, क्योंकि ये जो वीडियो है ये essay on raksha Bandhan, कि जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हमारा जो फेस्टिवल है रक्षाबंधन वो आने वाला है, तो इसी के ओकेज़न पर अलग-अलग स्कूल्स में, कॉलेजेस में इसके ऊपर ऐसे लिखने के लिए टीचर्स बोलते हैं, तो स्टूडेंट को काफ़ी परेशानी होती है। तो उसी को सॉल्व करने के लिए मैं आपके लिए ये ऐसे लेकर आई हूँ। गाइज, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो I humble request to all of you कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और एंड में ये ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी है। साथ ही आपको किसी इम्पोर्टेंट टॉपिक पर ऐसे चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बता सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं essay on raksha Bandhan. तो स्टार्टिंग हम ऐसे करेंगे, साथ-साथ मैं आपको हिंदी एक्सप्लेनेशन भी इसकी बताती रहूँगी ताकि आपको इसको समझने में किसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो Rakshabandhan is one of the most important festival of Hindus, कि जो रक्षाबंधन है वो बहुत ही महत्वपूर्ण फेस्टिवल है हिंदूज का। ऑन this day, इस दिन sister tie rakhi to their brothers, जो सिस्टर है, जो बहन है, वो अपने भाई की कलाई पर राखी बांधती है। टाई का मतलब होता है बच्चों बांधना। It is considered as a holy and sacred festival of Hinduism, इसे एक पवित्र त्योहार हिंदुओं का माना जाता है। होली मतलब होता है पवित्र। The word Rakshabandhan means, जो ये रक्षाबंधन है इसका मतलब है अ बॉन्ड ऑफ प्रोटेक्शन, रक्षा का एक सूत्र। प्रोटेक्शन मतलब होता है सुरक्षा। Which signifies a brother's duty to protect his sister, जो ये बताता है कि एक ब्रदर, एक भाई की ये ड्यूटी है, एक कर्तव्य है कि वो अपनी बहन की सुरक्षा करे। ऑन this day, इस दिन sister pray for the well being of their brothers, जो सिस्टर होती है वो भी अपने भाइयों के लिए अच्छे भविष्य की कामना करती है, प्रे करती है, प्रार्थना करती है। The main importance of this festival is that it builds up the strength and the bond between a brother and a sister. कि ये जो ब्रदर और सिस्टर है उनके बीच का एक बॉन्ड तैयार करता है, which is one of the purest relationship on the auspicious day, जो कि एक सबसे पवित्र रिश्ता है, होता है पूरे संसार का।
The brother and sister start the day with joy. कि जो ब्रदर सिस्टर है वो इस दिन की शुरुआत पूरे इंजॉय से करते हैं, पूरे हर्षोल्लास से करते हैं। They get ready wearing new clothes and then they sit together. वो सबसे पहले रेडी होते हैं, नए नए कपड़े पहनते हैं और एक साथ बैठते हैं। The sister ties a rakhi, जो सिस्टर है वो राखी बांधती है around the wrist of her brother, अपने भाई की कलाई पर। She offers them him sweets, और उसे स्वीट्स खिलाती है, ऑफर करती है टू ईट, खाने के लिए, and get a return gift from his brother, और अपने भाई से एक रिटर्न गिफ्ट पाती है, एक गिफ्ट पाती है। At last you can write, Raksha Bandhan is a festival of a pure form of love between brothers and sister. कि जो रक्षाबंधन है वो एक बहुत ही पवित्र और कह सकते हैं प्योर फेस्टिवल है किसके प्यार के बीच का, भाई और बहन के प्यार का। It is a festival of strength the bond between brothers and sister. ये भाई और बहन के रिश्ते की जो मजबूती है उसका प्रतीक होता है यह त्यौहार। तो गाइज ये आपके लिए ऐसे था, I hope आपको ऐसे पसंद आया होगा। अगर आपको ऐसे अच्छा लगा है तो प्लीज़ मुझे अपना सपोर्ट दें। आपका कुछ नहीं जाता है एक सब्सक्राइब का बटन दबाने में, और मेरा बहुत एफर्ट लगता है एक वीडियो बनाने में। तो प्लीज़ गाइज़ मुझे थोड़ा सपोर्ट करें, मेरी जो ये मेहनत है आपके लिए तो उसे थोड़ा अच्छा लगता है कि अगर आप मुझे थोड़ा सपोर्ट करेंगे। और साथ ही आपको किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बता सकते हैं, मैं आपकी अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट हेल्प करने की कोशिश करूँगी। तो गाइज़ मिलते हैं जल्द ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए happy Rakshabandhan in advance. Thank you.